देखिए बेसिकली ब्लड प्रेशर जब कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर, कहते हैं हाइपर टेंशन, इसे इंडिकेशन ही क्या मिल रही है, हाइपर टेंशन।
हम्म।
ये हमारे मन से रिलेट कर रहा है। टेंशन मतलब टेंशन हाई हो गई अंदर, हाइपर टेंशन, टेंशन हाई हो।
जी,
तो बेसिकली ये, ये सिद्ध हुआ है, ऐसी बहुत सारी रिसर्च हुई हैं और उसमें बड़ा क्लियरली प्रूव हुआ है, अगर आपको एंजाइटी रहती है, आप हमेशा प्रेशर में रहते हैं, टाइम प्रेशर, वर्क प्रेशर में रहते हैं, आप गुस्सा करते हैं, है ना, आप एंगर इन, एक होता है एंगर इन, एक होता है एंगर आउट, है ना।
हम्म। हम्म।
गुस्सा कर रहे हैं पर अंदर अंदर गुस्सा किए जा रहे हैं ना, जब बाहर भी निकालते हैं तो अधिकतर अंदर गुस्सा कर रहे हैं। ऐसे ही अगर आपके अंदर सिनिसिज्म है, दूसरों में दूसरों के अवगुण देखते रहते हैं, अगर आप हॉस्टाइल हैं, रिवेंजफुल बिहेवियर आपका है, तो आपका जो है ब्लड प्रेशर हाई होने लगता है।
हम्म।
हालांकि जीन अंदर रहते हैं और जीन वो मैनिफेस्ट एक्सप्रेस करने लगते हैं।
हम्म।
जैसे नेगेटिव धरती मिलती है ना, धरती धरती चाहिए बीज को, जीन तो बीज के समान है, वो बीज को धरती मिली नेगेटिव मन की, नेगेटिव सोच, जल्दी चिंता, गुस्सा, उदासी, तो वो जीन पनपने लगते हैं और फिर ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है। और इसमें कुछ और फैक्टर्स हैं, जैसे जैसे शारदा देवी बोल रही हैं कि हमारा बीपी कभी कभी बीच में बहुत हाई दो सौ दस भी हो जाता है, और दवाई लेते लेते चार गोली रोज़ खा रहे हैं तो भी बीपी बढ़ जाता है।
हम्म।
अगर उन मान लीजिए उनको नींद नहीं आएगी एक दिन, रात को नींद अच्छी लेट देर से सोई, देर से उठी, या नींद की क्वालिटी प्रॉपर नहीं, तो अगले दिन बीपी बढ़ा ही बढ़ेगा।
हम्म।
अगर नमक थोड़ा ज़्यादा खा लिया तो बीपी बढ़ेगा।
हम्म।
तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि हमें अपना संस्कार परिवर्तन करना पड़ेगा।
हम्म।
कुछ ऐसी आदतें हमारे अंदर पड़ जाती हैं बचपन से और धीरे धीरे वो आदतें पक्की हो जाती हैं, तो वो बीमारी हमारे अंदर सदा के लिए हमारे अंदर पक्की हो जाती है।
हम्म।
हमने देखा है पिछले पच्चीस साल में कि जब हम पेशेंट्स को उनकी आदतें बदलते हैं, संस्कार परिवर्तन करते हैं, तो संस्कार परिवर्तन, संस्कार कैसे बनते हैं? सोच से बनते हैं। एक ही सोच को हम बार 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 उसको एक्शन में, क्रम में लाते रहते हैं, क्रम में लाते लाते वो चीज़ की हमारी आदत पड़ जाती है।
हम्म।
अब से इसने बच्चे ने शुरू में गुस्सा करना शुरू किया वो दस साल की उम्र में, या पेरेंट्स को देख करके जल्दीबाजी करनी शुरू होगी, चिंता करनी शुरू होगी होगी, तो धीरे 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 बढ़ते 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 उसकी आदत बन गई है ना।
हम्म।
नमक थोड़ा ज़्यादा खाना शुरू किया होगा बचपन से, ज़्यादा चटपटा, अब उसकी आदत बन गई, उसके उसके बगैर उसका खाना उसको लग, अच्छा नहीं लगता है।
हम्म।
तो आप कितना भी गोली खा लें, अगर नमक कम नहीं करेंगे अपना, लो सॉल्ट इंटेक नहीं हो, लो सोडियम इंटेक नहीं करेंगे, तो उनका बीपी कंट्रोल नहीं होगा, है ना।
हम्म।
अगर नींद अगर अच्छी नहीं करेंगे, लगभग छः से आठ घंटा अच्छी नींद, कंटिन्यूस नींद रात में चाहिए, वो नहीं करेंगे, देर से सोने की आदत पड़ गई है, मोबाइल पे रहते हैं देर तक, पिक्चर देखते हैं, टीवी देखते हैं, तो फिर वो कभी भी बीपी कंट्रोल नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि हमें उन फैक्टर्स सबको कंट्रोल करना पड़ेगा जिनसे ब्लड प्रेशर बढ़ता है।
हम्म।
इसी को हम जीवन शैली कहते हैं।
अंदर की जो हमारी घड़ी है उसके अनुसार हमें जीवन को जीना होगा, समय के अनुसार जीना होगा।
करेक्ट।
जो अंदर की घड़ी कह रही है कितने बजे उठना, कितने बजे सोना, कितने बजे ब्रेकफास्ट करना, प्रॉपर एक्सरसाइज करना, डाइट में क्या लेना जिससे हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहे, प्लस ऐसी ऐसे मन में इतना रिलैक्स रहना कि हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जल्दी चिंता गुस्सा से हमारी सिंपैथेटिक एक्टिविटी बढ़ती है, हमारी स्ट्रेस रिस्पॉन्स बढ़ती है, फाइट एंड फ्लाइट रिस्पॉन्स बढ़ती है, स्ट्रेस हार्मोन बढ़ते हैं, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिव हो जाता है।
हम्म।
और क्या है, वो शारदा देवी को ये प्रॉब्लम है, घर में समस्याएं होती होंगी, कुछ आदतें उनकी ऐसी हैं, वो तो उनसे बात करो तो पता लगे।
हम्म।
तो अगर वो इस पर पूरा ध्यान करेंगे, संस्कार परिवर्तन करेंगे, अपनी हैबिट्स को, मन की सोचने की आदत, देखने की आदत, सुनने बोलने खाने में सब में परिवर्तन करेंगे, डाइट को परहेज करेंगे, रोज़ सैर करेंगे, अच्छी नींद छः से आठ घंटा करेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
कई लोग स्मोकिंग करते हैं, कई लोग चाय काफ़ी ज़्यादा पीते हैं, उनको भी उसके कारण नींद की क्वालिटी ख़राब हो जाती है, उनको उससे भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है।
हम्म। जी।
लोग कई जो है अल्कोहल लेते हैं, उनसे वो भी एक कारण है ब्लड प्रेशर का।
हम्म। हम्म।
तो इस सब फैक्टर्स को कंट्रोल करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। इसलिए क्या होता है, शुरू शुरू में उन्होंने एक गोली शुरू की होगी पैंतीस साल की उम्र में, फिर धीरे धीरे दो गोली हुई होंगी, फिर तीन गोली हुई, फिर चार गोली हुई, क्योंकि अंदर तो आग लगी हुई है, मतलब आग में हम तेल भी डाले जा रहे हैं, दवा बुझाए भी जा रहे हैं, तो आग तो बढ़ती जाएगी ना।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
तो वही हालत उनकी है।
हम्म।
पर हमने देखा है पिछले पच्चीस साल में जो हमारे पास हार्ट के पेशेंट्स आए, उनको हाई ब्लड प्रेशर था, अब चार हज़ार से ज़्यादा हार्ट के पेशेंट आए, उसमें हार्ट पेशेंट जिनको हाई ब्लड प्रेशर था साथ में चार हज़ार से ज़्यादा, उनमें से उन्होंने जो अपने लाइफस्टाइल को चेंज किया, राजयोगा मेडिटेटिव लाइफस्टाइल, जिसे हम three dimensional health care lifestyle भी कहते हैं, फॉलो किया, तो आज हज़ार से ज़्यादा पेशेंट्स ऐसे हैं जो चार चार पाँच पाँच गोली पे थे और उनकी ब्लड प्रेशर कंट्रोल आज वो बिना गोली के हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
मतलब उनका ब्लड प्रेशर बिल्कुल one twenty, one thirty, eighty, one thirty, seventy, one twenty, seventy रहता है, और आज बिना दवाई के उनका बीपी अंडर कंट्रोल है।
हम्म।
बाकी जो तीन हज़ार के आसपास और भी जो दिल वाले हैं उनको हाई ब्लड प्रेशर रहता था, आज उनको आधी गोली एक गोली से काम चल रहा है, क्योंकि उन्होंने अपनी आदत बदल ली है, खान पान की आदत, व्यवहार बदल लिया, आहार और विहार तीनों ही बदल लिए।
ओके। जी। जी।
तो अगर व्यवहार, आहार, विहार तीनों बदल लेंगी शारदा देवी, और तो देखेंगे चार गोली के बजाय उनकी धीरे धीरे तीन गोली, फिर दो गोली, फिर एक गोली, फिर आधी गोली, और फिर गोली छूट भी सकती है।
हम्म। हम्म।
अगर ठंडा ठंडा स्वभाव हो जाए, शांति से पेशेंस रखे हर काम में, नमक कम कर दें खाने में, रोज़ सैर करें, आठ घंटा नींद करें रोज़, है ना, तो ठीक हो जाए।
जी। हम्म। जी बिल्कुल। व्यवहार, आहार और विहार अगर हमारा चेंज हो जाए, अगर हम उसको बदलें, उस पर फोकस रखें, तो डेफिनेटली हाई ब्लड प्रेशर की जो बीमारी है वो उससे छुटकारा पाया जा सकता है और जो दवाइयाँ हैं वो भी कम हो जाएंगी।
बिल्कुल, ये स्ट्रेस साइकोसोमेटिक डिजीज है ना, साइकोसोमेटिक, साइकी को परिवर्तन करना पड़ेगा, और सोमा के लिए, साइकी के लिए व्यवहार परिवर्तन करना पड़ेगा, सोमा में बॉडी के लिए हमें आहार परिवर्तन करना पड़ेगा, और विहार, विहार अर्थात अपना संग बदलना पड़ेगा।
जी। जी। हम्म। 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 जी।
ऐसे लोग जिनको बहुत गुस्सा करते हैं, इरिटेट होते हैं, गलत खाना खाते हैं, उनसे उनका संग बदलना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें नींद अच्छी करनी पड़ेगी, हमें रोज़ सैर करनी पड़ेगी, और कोई एडिक्शन वाली चीज़ें, चाय कॉफ़ी पीने की आदत है छोड़नी पड़ेगी, कोल्ड ड्रिंक्स पीने की आदत छोड़नी पड़ेगी, है ना?
हम्म। करेक्ट।
कोई स्मोकिंग या शराब पीते हैं उनको तो छोड़नी पड़ेगी।
हम्म।
तो फिर देखेंगे आहार ठीक कर लें, व्यवहार ठीक कर लें और विहार, तो बस।